वेलकम फ्रेंड्स, हमारे video series be the CEO of your own life में हम बात कर रहे हैं Mental Models की। मेंटल मॉडल को समझने से हमें ये समझ में आता है हमारी सोच किस तरह से जा रही है, हम सोचने में क्या गलती कर रहे हैं, हम पे किस बात डोमिनेट कर रही है, वगैरह वगैरह वगैरह। और इनको जानने के बाद हमारा काम आसान हो जाता है। तो हमने पहला मेंटल मॉडल मॉडल देखा था, map is not the territory, और आज हम दूसरा देखेंगे circle of competence. <clears throat> तो यहाँ पे जैसे दिख रहा है डेंजर जोन, तो डेंजर जोन क्या है? तो जो अंदर वाला जोन है वो हमको मालूम है कि हमको क्या मालूम है, और वो बात सही है। ये जो डेंजर जोन है ये वो जोन है कि हमको लगता है कि हमको मालूम है, जो हमको लगता है हमको मालूम है ये सब अजम्पशन में जाता है और ये डेंजर जोन होता है। इसकी वजह से आपको बहुत सारी प्रॉब्लम आ सकती है। और ये सब होता है ब्लाइंड स्पॉट की वजह से। तो ब्लाइंड स्पॉट कब होता है कि जब हमारा ego बहुत हावी हो जाता है तो हम फिर ब्लाइंड स्पॉट की वजह से देख नहीं पाते हैं। लेकिन एक बार आपने ब्लाइंड स्पॉट को पहचान लिया और उस पर काम कर लिया तो ग्रोथ आपका बहुत फास्ट हो जाता है, क्योंकि ये वही फैक्टर है कि जो आपको मेहनत करने के बावजूद, काम करने के बावजूद भी आपको लाइफ में ग्रोथ नहीं दे रहे हैं। और जब आपको मालूम है और जब आप ऑनेस्ट है कि आपका कहाँ नॉलेज कम है, कहाँ पे आपको तकलीफ है, कहाँ पे आप इम्प्रूव कर सकते हैं, तो आपके लिए काम करना बहुत आसान है। और अगर आपने आपका circle of competence समझ लिया तो आपको इम्प्रूव हो जाएगा decision making और उसके आउटकम। Circle of competence का मतलब है कि आपका अपने एरिया में एक अच्छा नॉलेज है, और अगर जिसमें आपका अच्छा नॉलेज में उसमें आप काम करेंगे तो उसमें आप ज़्यादा आगे जा सकते हैं। और ये circle of competence आपको पता चलेगा जब आप self-aware हो जाएंगे, अपनी खुद की समीक्षा करेंगे। तो इसके लिए बहुत अच्छा एक मॉडल है swot, strength weakness opportunity threat. ये हर मैनेजमेंट स्कूल में किया जाता है, गूगल पे इसका काफ़ी मटेरियल अवेलेबल है। तो हमको वो एक्सरसाइज करना चाहिए जिससे हमको पता चलेगा कि हमारा स्ट्रेंथ और वीकनेस क्या-क्या है। इससे हमको ये भी पता चलता है कि हमारा नॉलेज कौन सी एरिया में है, हमारा एक्सपर्टीज कौन सी जगह पे, वगैरह वगैरह। तो जैसे हमने सर्कल बोला तो सर्कल का मतलब एक आउटलाइन है, एक बाउंड्री है। तो हमको मालूम होना चाहिए कि हमारा नॉलेज कहाँ तक है, हमारा एक्सपीरियंस कहाँ तक है, और ये हमको circle of competence में हमारी बाउंड्रीज क्या है हमको पता होनी चाहिए। हमको इसके बारे में बहुत ही ऑनेस्ट होना चाहिए और हमको ये पता होना चाहिए कि हमें कहाँ सपोर्ट की ज़रूरत पड़ेगी और कहाँ हमको अपने आप में सुधार करना है। तो इसके लिए आपके अंदर पांच क्वालिटी आनी चाहिए।
एक है self awareness, खुद के बारे में अवेयरनेस। एक आता है खुद का मैनेजमेंट, self management. दूसरा एक दुनिया में क्या हो रहा है, social awareness. तीसरा है आपको लोगों से संबंध बनाने की कला, रिलेशनशिप स्किल। और उसके बाद जो पांचवा है कि आपको decision making with responsibility करना है। decision making और रिस्पॉन्सिबल डिसीजन में बहुत फर्क है। तो इसके लिए जो हम ज्ञान की बातें करते हैं तो knowledge एक होता है जो एकदम आदमी नया नया होता है, उसको टेक्स्ट बुक का मालूम है और बेसिक एक सतह पे मालूम है। इसके बाद में थोड़ा एक आदमी है, उसको हम लोग बोलते हैं एडवांस बिगिनर, जिसको बेसिक knowledge होता है और कुछ एस्पेक्ट उसको प्रैक्टिस की वजह से आ गया है। तीसरा लेवल है कॉम्पिटेंट, जहाँ पे उसको वर्किंग भी पता है, बैकग्राउंड knowledge भी पता है और उसने काफी प्रैक्टिस किया है और ये करते करते वो प्रोफिशिएंट हो जाता है, तो वो काम सेवेंटी एटी परसेंट अच्छा कर लेता है। और उसके बाद में जो पांचवा स्टेज है वो है एक्सपर्ट का, जहाँ पे उसको knowledge भी है, स्किल भी है, एटीट्यूड भी है और काफी प्रैक्टिस और एक्सपीरियंस है। अब मैं यहाँ पे कुछ क्वालिटी जो सब में होनी चाहिए उनके बारे में विवरण करता हूँ। लिस्ट काफी बड़ी है लेकिन ये आपको लाइफ में मदद करेगी और अगर आपको अपनी लाइफ का सीईओ बनना है तो ये सब क्वालिटी आप में होना चाहिए। accountability मतलब आपने जो किया उसके आप रिस्पॉन्सिबल है और वो हिसाब से आप काम कर रहे हैं। एक्टिव लिसनिंग माने आपको हर चीज को ध्यान से सुनना और ग्रहण करना है। adaptability का मतलब है आपको सिचुएशन के हिसाब से अपने आप को ढालना है, जड़ नहीं रहना है। assertiveness का मतलब है आपको अपनी बात कहनी है लेकिन सामने वाले को दुखाना, दिल दुखाना नहीं है। अटेंशन के डिटेल का मतलब है हर चीज को गहराई में जाके पूरा डिटेल समझ के काम करना है और हमारी स्ट्रेंथ क्या है, वीकनेस क्या है, इसके बारे में अपने को अवेयरनेस होनी चाहिए। और आपको जो मल्टीपल डिमांड्स लाइफ में होती है उसको बैलेंस करने आना चाहिए। आपको बजट मैनेज करने आना चाहिए, आपको व्यवहारों को, संबंधों को जोड़ने आना चाहिए और आपको खुद के लिए और दूसरों को मोटिवेट करना आना चाहिए। कोई भी कैंपेन आप चला रहे हैं उसको मैनेजमेंट आपको आना चाहिए। आपको लोगों के साथ काम करना, जिसको कोलैबोरेटिव वर्किंग बोलते हैं, वो आना चाहिए। और आपको कॉमर्शियल और हर ब्रांड का अवेयरनेस का समझ में आना चाहिए। और चाहे कितना भी प्रेशर है, आपको कूल और काम रहने का क्वालिटी आना चाहिए। और आपको ट्रैवल का या जो स्ट्रेस आता है वो संभालने आना चाहिए। आपके पास काफ़ी क्रिएटिविटी होना चाहिए, आपका थिंकिंग क्रिटिकल होना चाहिए और आप लोगों को जवाबदारी दे सके ऐसा आपका स्वभाव होना चाहिए। लोगों को एंगेज करने की कला होनी चाहिए और जो आपने स्ट्रैटेजी बनाई है उसको एग्जीक्यूट करने का आप में गुण होना चाहिए। फ्लेक्सिबिलिटी होना चाहिए और अलग-अलग टाइप के लोगों की टीम संभालने आना चाहिए। आपको हाई लेवल कमिटमेंट होना चाहिए, जिससे थोड़ा बहुत आगे पीछे हुए तो आप हिले नहीं। आपको पॉसिबिलिटी के हमेशा ध्यान रख के उसको आप खुद इमेजिन कर सके, ऐसा होना चाहिए। आप में एक intuition क्वालिटी होती है, वो होनी चाहिए। leadership क्वालिटी तो होनी ही चाहिए। और आपको मिस्टेक और सेटबैक से सीखना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। हमको डिसीजन फास्ट लेना है और लोगों के, हमारे आसपास के लोगों के एक्सपेक्टेशन है उनको मैच करना आना चाहिए। परिस्थिति के अनुसार हमको कम्युनिकेशन करते आना चाहिए। <clears throat> और हमको हमेशा परफॉर्मेंस की तरफ ध्यान रखना चाहिए। हमारी फिजिकल लिटरेसी अच्छी होनी चाहिए। हमको ये समझ में आना चाहिए कि आज पहले कौन सा काम करना है, बाद में कौन सा करना है। प्रॉब्लम सॉल्विंग की हमारी क्वालिटी होनी चाहिए। हमारा पब्लिक स्पीकिंग अच्छा होना चाहिए। हमारे अंदर सेल्फ डिसिप्लिन होना चाहिए। हमारे अंदर खुद की जवाबदारी का महसूस होना चाहिए कि जो हो रहा है, जो कर रहा हूँ, उसके लिए मैं ही जवाबदार हूँ। और अलग अलग टाइप के गोल करने का क्वालिटी होना चाहिए। strategic planning करने का प्रैक्टिस होना चाहिए। और काम करते समय अगर काम हो रहा है या नहीं हो रहा है, उसका फीडबैक लेने का आप में कैपेसिटी होना चाहिए। time management करना आना चाहिए। अलग अलग कल्चर के लोग अपने साथ काम करते हैं तो कल्चर आपको समझ में आना चाहिए। आपको इंटरनेशनल एनवायरनमेंट में काम, यहाँ पे अलग अलग देश के लोग काम कर रहे हैं, वहाँ काम करना आना चाहिए। और आपको अपने जीवन का और अपने कार्य का <clears throat> बैलेंस करते आना चाहिए। तो इसमें से हम जो बात कर रहे थे, इसमें से हम कुछ कुछ कर सकते हैं। तो एक्शनेबल टेक अवेज क्या क्या है? तो पहला है, हमको हमारी जो स्ट्रेंथ है उस पे खेलना है। तो हमको पहले ये देखना है कि हमारे किसमें स्ट्रेंथ है और हमको फिर वो कोई भी काम कर रहे हैं हमारी स्ट्रेटेजी में उसका ज़्यादा रोल होना चाहिए, जिससे क्या होगा, हमारी रिस्क कम हो जाएगी और हम हमारे रिजल्ट को पा सकेंगे। फिर आपको ये देखना है कि जो काम आप करने जा रहे हैं वो आपके passion और इंटरेस्ट से मैच कर रहा है, तो आपका circle of competition competence actually आ जाएगा। और ये एक इंडिकेटर इंडिकेटर भी होता है कि जहां आपको passion है, जहां आपको इंटरेस्ट है, इसका मतलब आपका उस एरिया में काफी लगाव तो है ही, लेकिन एक्सपर्टीज भी है। उसके साथ साथ हमको ये देखना चाहिए कि जो भी मैं काम करने जा रहा हूं, इसके लिए सबसे अच्छा आदमी कौन हो सकता है, वो कौन सी competence मुझे लगेगी और उस competence को हमको साथ में लेना चाहिए। हमेशा हमको सीखना और ग्रो करते रहना चाहिए, क्योंकि circle of competence कोई ऐसा नहीं कि आज हो गया तो पूरा हो गया, वो निरंतर डायनामिक है, परिवर्तन होता है। हमको कंटिन्यूअली अपने आप को चैलेंज करना है और ग्रो करना है।
और अपने आप को अलग अलग कामों में ढालना है, हमको डाइवर्स बनना है, हमको versatile बनना है, जिससे कि हम कोई भी काम आसानी से कर पाए। और जब भी आपको लगता है कि you don't know, तो आपको ये नहीं बोलना चाहिए कि I don't know, आपको बोलना चाहिए I don't know now but I will find out. तो आपको करेजियस होना चाहिए ये आइडेंटिफाई करने में कि आपको क्या मालूम है, क्या नहीं मालूम है, और आपको तैयार रहना है आगे सीखने के लिए। तो आज हमने बात किया circle of competence पे, और इस पे और भी हम वीडियो बाद में बनाते रहेंगे। बहुत सारे मेंटल ब्लॉक्स, मेंटल मॉडल मुझे मिल रहे हैं और मैं सब पे बना रहा हूँ, और इससे आपको लाइफ में बहुत सहायता होगी, क्योंकि बनाते बनाते भी मेरे में काफ़ी सुधार आया है। Thank you very much, thank you.